नमस्कार मनुदेल स्रेक्लासेज में आपका स्वागत है आज हम पढ़ेंगे अपना नेक्स्ट टोपिक राजबूत कालिन राजनितिक समाज और सहस्करती जिसमें देरखा है साथवी से लेके बारवी सताब देतक इसमें से इंपोर्टेंट जो क्यूशन मनते हैं उनको हम द देखेंगे पहला क्यूशन आता है कि हर्स के पश्याद उत्री भारत की राजनितिक गतिविदियों का केंदर बिंदू था तो हर्स के पश्याद जो उत्री भारत था उसकी जो राजनितिक गतिविदियों का केंदर था कन्नोज इसमें आप कन्नोज की लड़ायां देखते किस इतियासकार ने 800 से लेके 1200 की बीच के काल को राजियों के अंदर राजियों का काल का है इसुरी परशाद ने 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 आता है कि यसो वर्मन का दरबारी कवी था तो यसो वर्मन के दरबारी कवी थे वागपती वागपती की रचना गोडवहो किस बासा की है तो ये गोडवहो है ये है प्राकर्द बासा की इंपोरेंट है वागपती किस के थे दरबारी कवी यसो वर्मन के थे और ये गेड़ जो गोडवहो है ये प्राकर्द बासा की है यसो वर्मन के समय चीनी यात्री आया था तो यस लियसिवारवन के समय आये थे हुए चाओ एह थे यसु व्रवन के समय नेक्षन आता है कि महहां नटकार विवूती की रचनाय हैं तो इसमें नटकार भव किती की तो इसमें महावीर चरीत्र और मालत्यार मधव तर और उत्तरराम चरितर यह सभी किस की हैं भवभूती की रस्थनाये हैं यशो वर्मन किस ध्रम का अनुएई था यशो वर्मन था सेव ध्रम का अनुएई त्रिकोना आत्मक संगर्स में निमलकित में से कौन सी राजवन समलीता है यह पता निक्यूं फेवरेट क्युशन है इस नेक्स्ट आता है कि गुर्जर पर्तिहार वंस का सैंस्थापक था तो गुर्जर पर्तिहार वंस के सैंस्थापक थे हरीश चंद्र नेक्स्ट आता है कि महिंदर पाल पर्थम के राज दर्बार में था तो महिंदर पाल पर्थम के राज दर्बार में था राज सेखर नेक्स आता है कि गुर्जर परतिहार बंस का पर्थम वास्तविक महतपुन सासक माना जाता है तो गुर्जर परतिहार का जो वास्तविक महतपुन सासक है वो है नागबटे पर्थम नेक्स अपना क्यूशन आता है यह इतनी जो मैं बता रही हूँ या इतनी क्यूशन आप एक बार वापिस रिवाइज कर लेना इन वे से यह आपको क्यूशन मिलेंगे गैडवाल राजवन्ज की नीव कनोज में रखी तो गैडवाल राजवन्ज की नीव कनोज में रखने वाले थे चंद्रदेव नेक्स आता है कि सेंसकर्थ के विद्वान स्री हर्स किसके समकालीन थे तो सेंसकर्थ के विद्वान स्री हर्स है वो जेचंदर के समकालीन थे नेक्स आता है कि चंदावर के युद में मुहमद गोरी द्वारा प्राजित हुआ था तो चंदावर का युदुआ था जेचंदर के साथ में मुहमद गोरी का नेश्ट आता है निशेद चरीतरम निमन खित में से किसकी रचना है तो निशेद चरीतरम है ये है स्री हर्स की रचना मान्य खेत किसकी राजदानी थी तो मान्य खेत थी राष्ट कूट की राजदानी राष्ट कूट राजवंस की स्थापना की तो राष्ट कूट राजवंस की स्थापना की थी दंती दुरुग ने गैडवालों ने सासन किया था तो गैडवालों ने कहां पर सासन किया था लगबंग सबमूर उतर परदेश है उतर उस शेतर में गैडवालों ने सासन किया था फोर्थ वाला राय डांसर है किस राष्ट कूट बंस ये सासक ने लंका के राजा तथा उसके एक मंत्री को गृपतार किया था तो राष्ट कूट की वो सासक थे कर्शन तरते ने निमलिकित में से किस राष्ट कूट सास्यक ने रामेसुरम में विजे इस्तम स्थापित किया था तो यहां पर इन्हों ने अपनी विजे के उपलक्स में ये रामेसुरम में विजे इस्तम स्थापित किया था कॉशन तरते ने सबसे अधिकाल तक सासन करने वाला राश्ट कोट नरेश था महोग वर्स पाल वंस के सैंस थापक थे तो पाल वंस के सैंस थापक थे गोपाल पाल नेक्स्ट आया कि विक्रम शिला विस्व विद्याले की स्थापना की थी तो ये आपने पहले भी पढ़ा था तो विक्रम सिलावी सोविधाले की स्थापना की थी धरम पाल ने नेक्ट अपना क्युशन आता है कि किस पाल वंसी नरेश के समेच चोल समराट राजेंदर पर्थम ने बंगाल पर आकर्मन किया था तो मही पाल पर्थम ने बंगाल पर आकर्मन किया था अंतिम पाल सासक था, तो अंतिम पाल सासक थे राम पाल, पाल सासकों ने किस धर्म का प्रश्रे दिया था, तो पाल सासकों ने बो धर्म को प्रश्रे दिया था, सेन राजवन्स के सैंस थापक था, तो सेन राजवन्स के सैंस थापक थे सामंत सेन, पाल समराजे में किस तो कासे की मूर्ती का परसलन अदिख था निवने कित में से कि सासक ने लखनोती सहर की स्थापना की थी लक्षमन सेन ने बनारस तथा इलाबाद तक सेनिक अभ्यान करने वाले थे लक्षमन सेन और इन्होंने कौन सा सहर बशाय था लखनोती सहर की स्थापना की थी सेन वंस का सबसे परताबी सासक कौन था तो सेन वंस के सबसे परताबी सासक थे विजे शेन इनके नाम से ही पता लग रहा है कि नोंने काफ़ी विजे हासिल की थी तो विजे शेन है ये सेन वंस के सबसे परताबी सासक थे अजमेर नगर की स्थापना की तो अजमेर नगर के स्थापना के थी चोहां सासक अजेरान ने चामान वंच का महांतम सासक था तो चामान वंच के महांतम सासक थे पर्थुराज तरते पर्थुराज तरते को जाना जाता था तो राय पिथोरा भी कहते हैं पर्थुराज तरते को चामान सासकों को पर्तिद्वंदिता थी तो ये चंदेल वन से समन्दित है, चंदेल सासकों की राजधानी थी खजुराहो, उत्तर मद्य काल में बुंदेल खंड को जाना जाता था, तो जेजाक नाम याद रखना, जेजाक से बुंदेल खंड को जाना जाता था, नेक्ष्ट है, एक हजार तेईस इस्वी में मुहम्मद गजनवी के आकरमन के समय चंदेल सासक था, तो चंदेल के सासक थे विद्यादर, किस चंदेल सासक ने परियाग में जल समादी लेने वाले थे धंग देव, नेक्ष्ट है कि चंदेल समराज्य को दिल्ली सल्टनत में मिलाया, तो कितवदीन ने चंदेल समराज्य को दिल्ली में मिलाया था, परमारवन्च का महान सासक था भोज, भोज ने अपनी जो राजधानी थी वो धरा में लेके गए थे, इम्पोर्टेंट है यह धारा वाला इक्था बोज ने अपना राजदानी कालेके गए थे दारा में लिक्षी निमलिक्त में इसे कौन सी बोज की रस्षना पूंसी नहीं इन से है तो दांसागन यह बाकि सरस्वती कंडापरण समरांगन सुत्रधार और राज मारतंडे यह भोज की रचना याद रखनी है सरस्वती कंडापरण राज मारतंडे समरांगन सुत्रधार पूर्व मद्यकाल में कच पगात वंस के सासक सासन करते थे तो गुवालेर में यह सासन करते थे अनिलवाड़ का समन्ध था इंपोर्टेंट क्यूशन है गुजरात के सोलंकियों से मिलवाड़ा गुजरात के चालो के वंस का सबसे महान राजा था तो जै सिंग शिद राज थे गुजरात के चालो के वंस के सबसे महान सासक गुजरात में बगेल वंस की स्थापना किस ने की थी तो लवन परसाद ने बगेल वंस की स्थापना की थी स्रीपाल द्वारा ब्रूत एक संग त्यार किया था तो भीम देव परथम नेुकत आता है 1050 शुवी में गुज्राथ पे मुहमद गजनवी के आकरमन के समय यहां का सासक कूं था तो एक 2025 तोमे गुज्राथhold पे मुहमद गजनवी के आकरमन किया था था तो उस टाइम राज सासक थे भीम देव पर्थम कि सोलंकी वंस ये सासक ने मुहमद गोरी को 1188 ECU में पराजित किया था तो मुहमद गोरी को पराजित करने वारे थे मोल राज दित्ते जैन आचारे हेम चंदर किसके दरबार में थे तो जैसिंग के दरबार में थे आबू परवध पर दिलवाडा का परशिद मंदिर बनवाया था तो किस ने बनवाया था विमल ने बनाया था अनेलवाडा के करण मेरू नामक मंदिर का निर्मान करवाया था इंपोर्टेंट किशन है भोजने करवाया था करण मेरू नामक मंदिर का निर्मान करवाया था अनेलवाडा गुजरात में भोजने नियमलकेत में से कौन जेन विद्वान नहीं है तो जेन विद्वान में से कौन से नहीं है भव भूती बाके मेरु तुंग हेमचंदर और जैशिंग सुरी ये क्या है जेनी विद्वान है कि सोलंकी वंसी सासक ने अपने वंस के अत्रिक्त अपना उत्रा अधिकारी चुना तो वह है जैशिंग सिद्धराज ने कि सासक ने इलाबाद में प्रनौत्सर किया था तो प्रनौत्सर किस ने किया था गांगे परत्य थैंब किस ने किया था तो कृष याद रख़ लिना तो नहीं राजबुत तो की उत्फवती बपते हैं वुदेशी बताई है अगनी कुल में उत्पन चार राजबुत जातियां कौन कौन सी ये भी बहुत पर क्यूशन पोचा जाता है तो चार चार कौन सी हैं परमार परतिहार चोहान और चालो के परमार परतिहार चोहान तथा चालो के राजबुतों की उत्पती, विशेक मत निमलिखित में से किस गरंथ में मिलता है तो ये मिलता है पर्थिवराज रासों में दस्वी सताब जी की कस्मीर की सासी का महारानी दिद्दा किस वन से समन्दी थी तो दिद्दा है उत्पल वन से समन्दी थी ये मारानी दिद्दा नेक्स आता है अपना क्यूशन है इंसांग के भारत भर्मन के समय सिंद का सासक किस वन से समन्दी था तो सिंद के सासक थे सुद्र वन से अरबो के आकर्मन के समय सिंद का सासक था तो जब अरभों ने आकर्मन किया था तब शिंद के सासक थे दाहिर मौमद गजनवी के भारत आकर्मन का मूल मक्षद क्या था तो वो क्या करना चाते थे धन समपती लोटना हिंदू साही सासकों की राजधानी थी वेहिंद निमलिकित मेंचे कौन हिंदू साही राजा नहीं था तो कौन नहीं थे राम पाल बाके आनंद पाल जेपाल और तिरलोचन पाल इंपोर्टेंट है तिरलोचन पाल इनमें तो ये कौन थे हिंदू साही राजा थे तिरलोचन जेपाल और आनंदपाल मुहमत गजनवी का अंतीम आकर्मन भारत्पर हुआ था तो मौम्मद गजनवी ने भारत पर अंतीम आकर्मन किया था एक ईजार सताइस में मौमत गोरी के आकर्मन के समय उत्तर पस्लिव 봤北 we में सबसे महान कौन थे तो राय पिथोरा पर्तिवराज तर्तिव को अम राय पिथोरा के नाम से जानते थे तो यह अत्रपस्जी में भारत में राय पिथोरा सबसे महान सकती थे जब मुहमद गोरी का अकबरन हुआ था मुहमत गोरी कि सेनानायक ने बंगाल और बिहार जीता था? राजबूत्यों की विदेशी उतपती की मत का परत्यपादन सरव परथम किस नी किया था? मुदरा राक्षस रचियता है important question है तो विशाघधत की पुष्थक है मुद्रा राक्षप दिली नगर की स्थापना की थी तो दिली नगर की स्थापना करने वाले थे तोमर सासक, तोमरों ने क्या वसाई थी? देलियनगर को बसाया था चचनामा से प्रकास पढ़ता है तो चचनामा किस पे है? सिंध पे ये प्रकास डालती है पुस्तक चचनामा नेक्स्ट है कि भूमीदान पत्रों में चेतर सबद का प्रियोग किस अर्थ में मिलता है ये इंपोर्टेंट है तो खेती युग्य भूमी उसे का गया था चेतर जेपाल किस वंस का था? तो जेपाल थे हिंदू साही वंस की मेदा तिती किस गरंद का टिका कार था? इंपोर्टेंट है के विरूद हिंदू सासकों के पतन का मुख्य कारण क्या था तो हिंदू सासकों में क्या थी राजनितिक एक्ता का अभाव था इस वज़े से मुस्लिम अक्रमनकारियों ने इस पे विजय प्राप्त की थी उडिशा के मंदिर किस सेली में बने है ये बहुत इंपोर्टेंट क करने वाले हिंदू साही बंस के सासक कौन थे तो जैपाल ने यह आतमत्या कर ली थी पूर्व मदेकाल में राजबूतों की अवस्था में गिरावट के कारण थे तो पूर्व मदेकाल में जो राजबूतों की अवस्था थी उसमें गिरावट देखनों के अमली तो वो क्य के मंदिर का समन था चंदेल से मिहीर भोज का गवालियर अभिलेख परतिहारों की उत्पति प्रारम करता है तो मिहीर भोज का जो गवालियर अभिलेख है उसमें जो परतिहारों की उत्पति है वो लक्षमन से मानी जाती है कि लक्षमन से इनकी उत्पति हुई है परतिहारों की मिहीर बोज का ग्वालियर अभिलेक कस्मीर का नीरो कहा जाता है कस्मीर का नीरो कहा जाता है हर्स को इंपोटेंट है कस्मीर का नीरो हर्स नेक्ष आता है अपना क्यूशन कल्हन की राज्तरेंगीनी की रचना हुई थी तो कल्हन ने क्या लिखिये राज्तरेंगीनी और इसकी रचना कब की है कल्हने बारवी सताmetी में निमलेखित में से किस के आयात पर मारकोो पोलो भारते धन के एक बड़े भाग के अपवे पर दुख परकट करता है यह बहुत इंपोर्टेंट बात है तो घोडे किसके आयत पर मारको पुलो भारति धन के एक बड़े भाग के अपवे पर दुख परकट करता है तो घोडे पर निमलेकित में से किस मंदिर का शिखर दर्विड से लिका है शिखर पूछा है, शिखर दर्विड से लिखा है, तो वह है तेली का मंदिर गुवालियर सर्वन वेल गोला इस्थित है, तो सर्वन के वेल गोला कहां पर है, करनाटक में इस्थित है 12 सताबदी का बंगाल का वह विद्वान जिसने दाय भाग नाम गरंत लिखा था करते कलब तरू का लेखक लक्षमी धर कहां का था, तो करते कलब तरू किसकी है, लक्षमी धर की है, और यह कहां के थे, माराश्टर के थे विग्यानेश्वर तथा अपरार्क ने किस मर्ती पर भाष्चे लिखा विग्यानेश्वर और अपार्क ने तो ये लिखे यागवल्ले समर्ती में भाष्चे लिखें निती वाक्य मर्त का लिखक कौन है तो निती वाक्य मर्त के लिखक है जेन आचारिय सोमदेव पूर्व मदेकाल में प्रांत की संग्या दिये तो प्रांत की संग्या किसे दी गई है भुक्ती को दी गई है नेक्स्ट है कि पूर्व मदेकाल में किन राजवन्सों के पास नोसे ना थी तो नोसे ना थी पाल और चोलों के पास में पूर्व मद्यकाल में कर नहीं था तो इन में से कौन सा कर नहीं था बली बाकि भोग भाग और उपरिकार ये क्या थे पूर्व मद्यकाल में कर थे भाग भोग और उपरिकार चचनामा लिखी वी है चचनामा किस में लिखी वी है तो चस नामा है अर्भी बासा में राजपूतों का इतियास जानने में सायक है तो इसमें से कौन से में राजपूतों के इतियास के बारे में जानकारी मिलती है तो कुमारपाल चरीतर पर्थुराज रासो और वन रतनाकर इन सबी से हमें राजबूतों के तियास के बारे में जानकरी पराप्त होती है ये कुछ महतापून आपके 100 Quesn थे राजबूतों के उधपति, समाज और इनके बारे में इसमें से ही आपको ये ही आपको repeat करके बार-बार देखने हैं इन्हीं में से क्यूशन आपको इस टोपिक से मिलेगा ओके थेंक यू फूर वाचिंग मैं वीडियो